Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज हम बात करेंगे, अभी ये जो वीडियो बना रहे हैं इसमें हम 10 स्टॉक के बारे में डिस्कशन करेंगे, जो कि ये स्टॉक अगर किसी के पोर्टफोलियो में है, उनके मन में अगर सवाल है तो उनको ये स्टॉक को क्या करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए कि लॉस बुक कर लेना चाहिए, तो उसके बारे में बात करेंगे। अगर उसको होल्ड भी करेंगे, कौन से टारगेट के लिए होल्ड करके चल सकते हैं, इस वीडियो में हम बात करेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको ज़रूर मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप अगर नया है stock market में, न्यूली अगर एंटर किए हैं, आप थोड़ा सा अगर सीखना चाहते हैं, यहाँ पे प्लेलिस्ट पे ज़रूर विजिट कीजिए। प्लेलिस्ट में अलग-अलग प्लेलिस्ट बना हुआ है, यहाँ से देख के आप, आपका पोर्टफोलियो में कौन सा स्टॉक है तो उसका एनालिसिस भी यहाँ से आपको मिल सकता है। swingtrade stocks कौन सा कौन सा यहाँ से मिल सकता है। आपको पोर्टफोलियो रिव्यू तो ज़रूर देख लेना चाहिए कि पोर्टफोलियो एक अच्छा सा पोर्टफोलियो कैसे बिल्ड करते हैं, और यहाँ पे कुछ पोर्टफोलियो रिव्यू किया हुआ है, ये पोर्टफोलियो रिव्यू भी एक बार ज़रूर देख लीजिए। यहाँ पे काफ़ी सारा कमेंट्स भी किया हुआ है। और यहाँ पे बिगनर zerodha, जो zerodha का अकाउंट अगर कोई यूज कर रहा है तो उनको कैसे सब सेट करना है, GTT order कैसे सेट करना है, बाय सेल कैसे करना है, तो यहाँ से देख के सीख सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि गुजरात गैस के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपके पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है तो आपको बिल्कुल होल्ड करके चलना चाहिए, क्योंकि फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है। ठीक है, इसमें अभी अगर करेक्शन चल रहा है तो अभी आप बाय एंड डिप्स का स्ट्रेटेजी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ क्वांटिटी बाय करके चल सकते हैं, क्योंकि Multibagger स्टॉक है। अगर हम इसका एक बार चार्ट भी दे, यहाँ पे फाइनेंशियल पैरामीटर देख लेते हैं, 43,000 करोड़ का मार्केट कैप है। इसका आरओसी अगर देखते हैं 34 का आरओसी है। ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है, zero point one percent, one two percentage का डेट है। एक बढ़िया सा प्रॉफिट दिया है लास्ट चार क्वार्टर में, 1695 करोड़ का प्रॉफिट है और प्रमोटर प्लेज भी जीरो है। <clears throat> जहाँ पे ऑल टाइम हाई था 787 का, अभी 626 पे मिल रहा है। एक बढ़िया सा करेक्शन पे ये स्टॉक अवेलेबल है। अगर ये स्टॉक में अपना पोजीशन बनाना चाहते हैं तो मेरा हिसाब से पोजीशन बना के चल सकते हैं। देखिए स्ट्रॉन्ग हैंड्स में अभी प्रमोटर के पास में 60% का होल्डिंग है, एफआई के पास में 7% का होल्डिंग है, डीआई के पास में 8% का होल्डिंग है। और अगर यहाँ पे हम देखते हैं, यहाँ पे पब्लिक के पास में 23% का होल्डिंग है। ये स्टॉक में अगर हम देखते हैं, इसका रिजल्ट भी अभी आने वाला है। अगर हम रिजल्ट भी जाके देख लेते हैं यहाँ पे गुजरात गैस का, यहाँ पे रिजल्ट भी आपको देखने का मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आज के दिन में डेढ़, वन पॉइंट थ्री नाइन परसेंटेज का नेगेटिव रिटर्न दिया है स्टॉक। अगर यहाँ पे कंपनी इन्फॉर्मेशन में आप आ जाएंगे तो यहाँ पे रिजल्ट भी ये स्टॉक में आ चुका है। ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए कि रिजल्ट जो आया है ट्वेंटी फोर नाइन हंड्रेड करोड़ का प्रॉफिट आया है। तो प्रॉफिट में अगर हम देखेंगे तो डिक्लाइंड है। अगर गुजरात गैस का प्रॉफिट हम देखेंगे, यहाँ पे प्रॉफिट में डिक्लाइन हुआ है, फिर भी स्टॉक को आप होल्ड करके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लास्ट क्वार्टर में 475 करोड़ का प्रॉफिट था, अभी 249 करोड़ का प्रॉफिट है। प्रॉफिट में डिक्लाइन है, फिर भी आपको स्टॉक होल्ड करके चलना चाहिए। एक Multibagger स्टॉक है। कभी-कभी कोई भी क्वार्टर में प्रॉफिट ने मतलब थोड़ा सा डिक्लाइन हो सकता है, लेकिन हम सेल्स ज़रूर देखना चाहिए। अगर हम सेल्स देखेंगे ना, यहाँ पे 2500 करोड़ का सेल्स हुआ है। अभी का जो क्वार्टर गया है मतलब सितंबर में 3600 करोड़ का सेल्स है। सेल्स में तो बढ़िया सा इंप्रूवमेंट हुआ है, ठीक है। तो इसी हिसाब से स्टॉक को आप होल्ड करके चलिए। इसका अगर हम देखेंगे, एक ब्रोकर का भी टारगेट आया है, एक टारगेट का भी उसका देख लेते हैं। अगर आप यहाँ पे टिकट टिप में जाएंगे तो यहाँ पे टिकट टिप में गुजरात गैस अगर यहाँ पे लिखते हैं, यहाँ पे न्यूज़ पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा ब्रोकर का टारगेट यहाँ पे भी आ जाता है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे एक ब्रोकर का एक टारगेट है, मैंने देखा था आज, यहाँ पे देखिए मोतीलाल ओसवाल का अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे 850 का टारगेट दे रखे हैं। तो जहाँ पे इतना बड़े-बड़े ब्रोकर यहाँ पे टारगेट दे रहे हैं 850 का, तो अभी ये स्टॉक आप क्यों लॉस में सेल करेंगे? अभी अगर बाय करना है तो बाय करके चल सकते हैं। देखिए मोतीलाल ओसवाल का टारगेट है यहाँ पे 850 का, तो ये स्टॉक को आप लेके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो टारगेट है वो उन्होंने जब दिया था, यहाँ पे 5 तारीख को टारगेट दिया था, उसके बाद में टारगेट तो अभी तो अचीव होना है ना, टारगेट अचीव कहाँ हुआ है? तो अभी जब तक ये टारगेट अचीव नहीं हुआ है तो अभी हम बाई करके चल सकते हैं ये स्टॉक में 850 तक का टारगेट लेके चल सकते हैं। अगर अभी का करंट लेवल पे हम 850 तक का अगर देखते हैं तो कितना परसेंटेज का गेन आता है वो भी देख लीजिए, एक 37% का गेन स्टॉक में आ सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। ये स्टॉक अपना पोर्टफोलियो में रहना चाहिए। नेक्स्ट स्टॉक है, स्टॉक को लॉस में बिल्कुल भी सेल करने का कोई ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि आईजीएल है, आईजीएल है, सॉरी आईजीएल है। आईजीएल के बारे में मैंने आपको बताया था यहाँ पे कि ये स्टॉक को बाय करके चलिए, एक अच्छा सा गेन मिलेगा, लेकिन उसके बाद में स्टॉक में यहाँ तक फॉल भी हो चुका था, ठीक है। तो मैंने तो यहाँ पे कुछ बाय एंड डिप्स का स्ट्रैटेजी भी अप्लाई किया था, कुछ क्वांटिटी मैंने यहाँ पे भी बाय किया था लोअर लेवल पे, ठीक है। अगर आपके पोर्टफोलियो में है ये स्टॉक को होल्ड करके चल सकते हैं। शॉर्ट टर्म का टारगेट हमारा यहाँ पे है जो कि 600 पे शॉर्ट टर्म का टारगेट लेके हम निकल सकते हैं, ठीक है। अगर इसका भी हम देखेंगे, इसका रिजल्ट अभी आया नहीं है, रिजल्ट अभी इसका कल के डेट पे रिजल्ट आने वाला है। तो रिजल्ट को देखने के लिए आपको बिल्कुल यहाँ पे एनएसई का साइड पे आ सकते हैं, यहाँ से आप रिजल्ट देख सकते हैं। यहाँ पे कॉर्पोरेट का, यहाँ पे अगर आप आएंगे कंपनी इन्फॉर्मेशन में, यहाँ पे आपको दिख जाएगा फाइनेंशियल रिजल्ट। यहाँ पे नाइन्थ को रिजल्ट है, कल के डेट पे इसका रिजल्ट आने वाला है। रिजल्ट आने दीजिए एक बार, रिजल्ट को रिव्यू करके फिर ये स्टॉक में हम आगे का स्ट्रैटेजी अप्लाई करके चल सकते हैं। अगर हम देखेंगे इसका टारगेट भी एक ब्रोकर से मिला हुआ है, इसका अगर आप न्यूज़ पे जाएंगे, देखिए यहाँ पे इंद्रप्रस्थ गैस का टारगेट मिला हुआ है कि सिक्स सिक्स थर्टी फाइव तक जा सकता है, ठीक है। मनी कंट्रोल पे इसका एक टारगेट निकला है, देखिए टारगेट 635 तक आप बाई करके चल सकते हैं, जो कि एमके ग्लोबल फाइनेंस ने टारगेट दिया हुआ है, ठीक है। तो ये स्टॉक में अपना पोर्टफोलियो में रहना चाहिए, आपको लॉस में सेल करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जहाँ पे इतना बड़ा बड़ा ब्रोकर यहाँ पे टारगेट दे रहे हैं, बढ़िया से टारगेट दे रहे हैं, ये स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में होल्ड करके चलिए, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में फ्रेंड्स बात करेंगे।
जो कि ये HIL है। अगर इसमें देखते हैं ये स्टॉक में अभी प्रॉफिट में डिक्लाइन आया है, ठीक है ना। ये स्टॉक में अगर हम देखेंगे प्रॉफिट में डिक्लाइन आया है, मैं फिर भी आपको बोलता हूँ ये स्टॉक में आप लॉस बुक मत कीजिए, ठीक है, क्योंकि जिस हिसाब से ये स्टॉक में एक Multibagger स्टॉक है, ठीक है, ऐसा स्टॉक में आप कोई एक क्वार्टर को हम देख के अज्यूम नहीं कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे टेन ईयर्स में ट्वेंटी नाइन परसेंटेज का यहाँ पे रिटर्न दिया है, ठीक है। अगर कंपाउंडिंग सेल्स भी देखेंगे बढ़िया सा पाँच साल में ट्वेंटी थ्री परसेंट का सी ए जी आर रिटर्न दिया है। यहाँ पे प्रॉफिट देखिए फोर्टी फोर परसेंट का है सी ए जी आर रिटर्न दिया है पाँच साल में। एक बढ़िया सा स्टॉक है, Multibagger स्टॉक है। अगर हम इसका रिजल्ट देखते हैं यहाँ पे सितंबर में सेल्स देख लीजिए, सेल्स में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। यहाँ पे seventy six, seven hundred sixty six crore का यहाँ पे सेल्स हुआ है, जो कि पिछला सितंबर में सेवन हंड्रेड फोर करोड़ का सेल्स था। अगर हम प्रॉफिट देखते हैं, प्रॉफिट में लास्ट क्वार्टर में लास्ट सितंबर में नाइन्टी फोर करोड़ का था, अभी ट्वेंटी सिक्स करोड़ का है। तो प्रॉफिट में थोड़ा सा डिक्लाइन है, काफ़ी डिक्लाइन है, थोड़ा सा नहीं सेवेंटी टू परसेंट का डिक्लाइन है। लेकिन फिर भी मैं बोलता हूँ ये स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में रख सकते हैं, अभी लॉस में सेल करने का कोई रीजन नहीं है, क्योंकि एक बढ़िया सा रिटर्न आपको दे सकता है, ठीक है। कोई एक क्वार्टर को हम देख के स्टॉक को बिल्कुल सेल करने का जरूरत नहीं है। डेट भी इतना ज़्यादा डेट भी ये स्टॉक में नहीं है। प्रमोटर प्लेज अगर देखेंगे ओनली फाइव परसेंटेज का प्रमोटर प्लेज है, ठीक है। तो ये स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में रख सकते हैं, अभी सेल मत कीजिए, जब प्रॉफिट में आएंगे आप फिर सेल करके निकल सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि honeywell ऑटोमेशन है फ्रेंड्स। हमने आपको यहाँ पे भी बताया था, यहाँ पे थर्टी नाइन थाउजेंड के पास में जब था आपको बताया था बाय करने के लिए। अभी तो आप लॉस में बिल्कुल भी नहीं है, अभी आप प्रॉफिट में हैं, फिर भी आपको ये स्टॉक अभी सेल करना नहीं चाहिए, क्योंकि अभी इतना बड़ा सा अभी मूवमेंट नहीं आया है। इसका रिजल्ट भी अभी आ रहा है, तेरह तारीख को रिजल्ट है, इसका रिजल्ट के ऊपर आपको नजर रहना चाहिए। अभी यहाँ पे और सिक्सटीन परसेंटेज का गेन अभी बचा हुआ है, ठीक है। आपका पोर्टफोलियो में ये स्टॉक रखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बढ़िया सा स्टॉक है। सिक्सटीन को इसका रिजल्ट भी आ रहा है, आप यहाँ से आके देख सकते हैं honeywell ऑटोमेशन का। अगर यहाँ पे एनएसई का साइड पे आएंगे तो यहाँ पे कंपनी का इन्फॉर्मेशन में आप आगे देखते हैं, यहाँ पे थर्टीन नवंबर को यहाँ पे रिजल्ट भी आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे रिजल्ट तक का इंतजार कीजिए, तो हम देखते हैं आगे फिर स्टॉक में क्या कर सकते हैं। लेकिन फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एक Multibagger स्टॉक है, आपको swingtrade में बढ़िया सा रिटर्न दे सकता है। यहाँ पे देखिए आज के दिन में सिक्सटी थ्री परसेंटेज का डिलीवरी भी स्टॉक में उठाया गया है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि PGHL है। ये स्टॉक के बारे में मैंने बहुत बार बात किया हूँ, लेकिन ये स्टॉक में इतना बड़ा सा मूवमेंट अभी तक नहीं आया जिस हिसाब से हमने एक्सपेक्टेशन किया हुआ था, तो अभी तक ये स्टॉक में अभी तक चाल नहीं दिखाया है। तो इसका कल की डेट पे इसका रिजल्ट आ रहा है, तो रिजल्ट पे आप नज़र रखिए। तो यहाँ पे एक बढ़िया सा रिजल्ट जब पोस्ट करेगा ना, तो स्टॉक बिल्कुल यहाँ पे एक बढ़िया सा मतलब एक रॉकेट बन सकता है ये स्टॉक। अच्छा सा स्टॉक है, ये स्टॉक में अभी अभी अगर आप देखेंगे ना, एक बढ़िया सा रिटर्न दिया है। दस साल का अगर आप सी ए जी आर रिटर्न यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे, देख लीजिए यहाँ पे ट्वेंटी थ्री परसेंटेज का सी ए जी आर रिटर्न दिया है दस साल में। सॉरी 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 ये तो कुछ दूसरा स्टॉक शायद है।
नहीं सही है, यही स्टॉक है pghl, ठीक है, प्रोक्टर गैम्बल। तो यहाँ पे 10 साल में देखिए 23% का सी ए जी आर रिटर्न दिया है, तो बढ़िया सा स्टॉक है, अपना पोर्टफोलियो में रखिए तो अच्छा सा रिटर्न आपको मिल सकता है। कल के डेट पे इसका रिजल्ट भी आ रहा है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि नवीन फ्लोरिन है। फ्रेंड्स अगर आपका पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है तो आप लॉस में है, इस स्टॉक को निकालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे इसका रिजल्ट भी आ चुका है। अगर रिजल्ट का हम एक बार एक बार देख लेते हैं, नवीन फ्लोरिन में रिजल्ट थोड़ा सा नेगेटिव आया था, यहाँ पे मतलब डिक्लाइन आया था। यहाँ पे सितंबर में अगर हम देखते हैं सेल्स में 319 करोड़ का लास्ट क्वार्टर में, लास्ट सितंबर में था, अभी 339 करोड़ का सेल्स था। अभी अगर हम प्रॉफिट देखते हैं यहाँ पे 68 करोड़ का प्रॉफिट था लास्ट सितंबर में, अभी का अगर सितंबर में हम देखते हैं 63 करोड़ का प्रॉफिट है। प्रॉफिट तो डिक्लाइन आया है, एक सेवन परसेंटेज का डिक्लाइन आया है, लेकिन फिर भी ये स्टॉक में आपका पोजीशन रहना चाहिए, ठीक है। एक Multibagger स्टॉक है, अगर 10 साल का रिटर्न आप चेक करेंगे 47% का सी ए जी आर रिटर्न दिया है फ्रेंड्स ये स्टॉक, तो अपना पोर्टफोलियो में स्टॉक रहना चाहिए। इसमें भी एक ब्रोकर का यहाँ पे टारगेट निकला है, अगर हम देखेंगे नवीन फ्लोराइन में आप न्यूज पे आ जाएंगे, न्यूज पे आप आके यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे के आर चौकसी का यहाँ पे ब्रोकर जो टारगेट दिए हैं, यहाँ पे देखिए 4494 का इसका टारगेट मिला हुआ है। तो आप ये स्टॉक को होल्ड करके चलिए, उन्होंने बाय का कॉल दिया है स्टॉक में, तो जहाँ पे इतना बड़ा बड़ा रिसर्च टीम यहाँ पे टारगेट भी दे रहे हैं, तो इस हिसाब से हमारा हिसाब से भी ये स्टॉक हम होल्ड करके चल सकते हैं, जहाँ पे कि ऑल टाइम हाई का टारगेट दिया हुआ है, ठीक है, अच्छा सा स्टॉक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि अल्कमाइन है। ये स्टॉक में एक इतना बड़ा सा रैली दे चुका है, उसके बावजूद तो स्टॉक तो कंसोलिडेशन में थोड़ा दिन रहेगा ना। तो अगर आपका पोर्टफोलियो में ये स्टॉक है, स्प्लिट भी दिया है, एक बढ़िया सा स्टॉक है, अपना पोर्टफोलियो में रखा रखिए, बढ़िया सा रिटर्न मिल सकता है। अगर आप, आपको अगर सॉरी अगर आपको swingtrade के लिए पोजीशन बनाना है तो भी पोजीशन बना के चल सकते हैं। एक 45% का गेन आपको मिल सकता है, जो इसका टाइम फ्रेम रहेगा 6 मंथ्स टू 1 ईयर का बीच में आपको एक 45% का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। एक बढ़िया सा स्टॉक है, कोई आपको डरने का कोई रीजन नहीं है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि वैभव ग्लोबल है। फ्रेंड्स इसके बारे में मैंने बहुत बार वीडियो बनाया हुआ है, आप लॉस में ये स्टॉक को सेल मत कीजिए फ्रेंड्स, एक Multibagger स्टॉक है, इसको लॉस बुक मत कीजिए, क्योंकि हमारा बाइंग लेवल यहाँ पे, मैंने यहाँ पे जो ये जो लाइन मारा हूँ यहाँ पे इस टाइम पे हमने बाई करके चले हैं 700 का लेवल पे। तो अगर आप अभी भी लॉस में हैं, हो सकता है आपको 20% लॉस हो रहा होगा, लेकिन फिर भी आपको ये स्टॉक रखना चाहिए। अगर आपको बाय एंड डिप्स का स्ट्रैटेजी अप्लाई करना है तो ये लेवल पे आप बिल्कुल बाई करके चल सकते हैं। अभी जो करंट मार्केट लेवल चल रहा है तो ये लेवल पे और थोड़ा सा क्वांटिटी आप बाई करके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है स्टॉक में, ठीक है। डेट फ्री कंपनी है, एक Multibagger स्टॉक है, तो ये स्टॉक में अपना पोजीशन रहना चाहिए। इसका प्रॉफिट नेट डिक्लाइन आया था, इसकी वजह से यहाँ पे इतना बड़ा सा एक मार्केट थोड़ा सा रिएक्ट किया है। यहाँ पे देखिए 42 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट है। लास्ट सितंबर में अगर देखेंगे 71 करोड़ का प्रॉफिट है, तो प्रॉफिट में सीधा दिख रहा है कि 40% का डिक्लाइन है, तो इसीलिए स्टॉक ने रिएक्ट किया है। तो ये अभी ये स्टॉक में बने रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि whirlpool है, ठीक है। whirlpool का अगर हम देखते हैं यहाँ पे रिजल्ट भी यहाँ पे डिक्लाइन आया था। लास्ट सितंबर में देखेंगे 129 करोड़ का रिजल्ट, रिजल्ट मतलब प्रॉफिट था, अभी 78 करोड़ का प्रॉफिट है। प्रॉफिट में बड़, मतलब बड़ा सा डिक्लाइन है, फिर भी आज स्टॉक ने कितना बढ़िया सा मूवमेंट दिखाया है। सेल्स देखिए, सेल्स में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, 1600 करोड़ का सेल्स है, ठीक है। आज अगर हम देखते हैं whirlpool में, मैंने काफ़ी सारे मेरा जो ग्रुप में थे, ग्रुप में सबको मैंने बताया था स्टॉक को बाई करो बाई करो। यहाँ पे जब यहाँ पे ये लेवल पे आ चुका था ना, ये लेवल जो मार्क किया हूँ, तो यहाँ पे 2100 का लेवल पे नीचे जब आ चुका था, मैंने इमीडिएटली बोला कि सबको बाई करके चलो, कोई प्रॉब्लम नहीं है स्टॉक में, आपको अपॉर्चुनिटी दे रहा है। जब हम बाई करके चले थे, हम अभी पंद्रह, फिफ्टीन एटीन परसेंट का प्रॉफिट में थे, हमारा टारगेट अभी थोड़ा सा बचा हुआ था, लेकिन फिर भी स्टॉक में फॉल आ गया। तो उस टाइम पे हमें क्या करना है, होल्ड ही करना है, दूसरा कुछ नहीं कर सकते हैं, दूसरा कुछ नहीं कर सकते हैं हम। इतना बड़ा ये नहीं है कि हम लॉस को सेल मतलब लॉस बुक करके निकल जाएं। अगर इतना दिन हम इंतजार किए हैं तो हम प्रॉफिट लेके ही निकलेंगे, कोई बोरोइंग मनी में हमने stock market में इन्वेस्ट नहीं किए हैं। मैं आपको इसीलिए हमेशा बोलता हूँ, ठीक है। तो उदास होने का कोई ज़रूरत नहीं है। जब यहाँ से आ गया है नीचे तो हम कोई कुछ नहीं कर सकता, लेकिन स्टॉक तो जब अच्छा सा फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग स्टॉक है तो हमें बने रहना है। अगर बने रहेंगे तो ही फिर पैसे कमाएंगे। वीआईपी में रिजल्ट खराब आने के बावजूद तो ऑल टाइम हाई पे जा रहा है ना, तो क्या प्रॉब्लम है। ये स्टॉक में भी इस ऑल टाइम हाई लगाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप बने रहिए, आपको जब तक टारगेट अचीव नहीं होता है तब तक ये, आप ये स्टॉक में बने रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि और एक स्टॉक है भारत रसायन है, ठीक है। अगर हम देखते हैं ये भारत रसायन में भी आपका अगर पोजीशन है तो ये स्टॉक को अपना होल्ड करके चलना चाहिए, क्योंकि इसका 11 तारीख को रिजल्ट आ रहा है। मैंने यहाँ पे काफ़ी बार बताया था कि ये स्टॉक को हम यहाँ से लेके चल सकते हैं। अगर आपने पोजीशन बनाया है तो आप होल्ड करके चलिए, तो मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कि आप लॉस बुक कर लीजिए, क्योंकि बढ़िया सा स्टॉक है। जब फंडामेंटल इतना स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, लॉस बुक करने का कोई रीजन नहीं है। अगर आपको बाई करना है तो अभी बाई करके चलते चल सकते हैं। एक 48% का गेन मिल सकता है एक साल तक अगर इस स्टॉक में आप बने रहेंगे तो, ठीक है। इसका रिजल्ट तो अभी आ रहा है, अभी भारत रसायन यहाँ पे देखिए, ये स्टॉक में अभी अगर कंपनी इन्फॉर्मेशन में आएंगे तो यहाँ पे 11 तारीख को इसका रिजल्ट आ रहा है, ठीक है। अभी 3 दिन के बाद में रिजल्ट आ रहा है, तो रिजल्ट आने दीजिए, उसके बाद में हम देखेंगे कि ये स्टॉक में हम आगे क्या करके चलेंगे, चलेंगे बोल के, ठीक है। बढ़िया सा स्टॉक है, आपको बिंदास होल्ड करना है फ्रेंड्स, कोई प्रॉब्लम नहीं है। stock market में गेन लेना इतना बड़ा मुश्किल नहीं है, लेकिन वही है पेशेंस के साथ में अगर बने रहेंगे तो ही stock market से आप कमा सकते हैं। मैं बार बार आप सबको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आप stock market में बने रहिए तो फिर आप गेन ले सकते हैं। आप अगर परेशान होंगे बार बार, कोई एक स्टॉक अगर नीचे चला गया आप फिर उस स्टॉक को सेल कर देंगे, कितना बार आप लॉस बुक करेंगे।
stock market में आप आए हैं प्रॉफिट लेने के लिए, लॉस बुक करने के लिए नहीं। आप कोई भी स्टॉक बाय करेंगे, बाय स्ट्रैटेजी के बेस पे करने के बावजूद भी वहाँ से स्टॉक पाँच परसेंट दस परसेंट जा सकता है नीचे। मैं कितना बार आप सबको एग्जांपल दिया हूँ वीआईपी के बारे में, डेल्टा क्रॉप के बारे में बहुत बार एग्जांपल दिया हूँ। आपने अपने नहीं देखा है वो पुराने वीडियो वगैरह देख लीजिए, आपको प्लेलिस्ट में मिलेगा। बहुत सारा एग्जाम्पल दिया हूँ। stock market में गेन लेना इतना मुश्किल नहीं है, आसान है, लेकिन आपको पेशेंस के साथ में बना रहना है, अच्छा सा कंपनी में बने रहना है। ऐसा नहीं है कि वोडाफोन में बने रहना है, ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अच्छे कंपनी में बने रहेंगे तो ही आप पैसे कमा सकते हैं। आप बोलेंगे जेट एयरलाइंस में बने रहेंगे, ऐसा थोड़ी होता है। रिलायंस पावर में बने रहेंगे longterm के लिए, ऐसा थोड़ी होता है, ऐसा नहीं है। पेनी स्टॉक में है जहाँ पे रिजल्ट वगैरह ठीक नहीं है, अच्छा नहीं है, तो वो स्टॉक में बने रहने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। अच्छा अच्छा स्टॉक में बने रहेंगे तो ही पैसा कमाएंगे, नहीं तो swingtrade पे जहाँ पे स्ट्रैटेजी के बेस पे हम बाई करके चल रहे हैं, स्ट्रैटेजी के बेस पे हम प्रॉफिट बुकिंग कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। फ्रेंड्स, ये वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। आप सब्सक्राइब तो, अम, बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जो कि सब्सक्राइब नहीं किए, वीडियो देखते हैं चले जाते हैं। फ्रेंड्स सब्सक्राइब भी कीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए। आपका एक लाइक मेरा मोटिवेशन बिल्ड करता है। आप वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर कीजिए, ठीक है। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।